बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to smiley food और मैं हूं नाहिद। आज हम बनाएंगे शादियों में, दावतों में बनने वाला FoilChicken. चटपटे फ्लेवर वाला ये FoilChicken बनाओगे तो बच्चे हो या बड़े सभी को पसंद आएगा। तो चलिए बावर्ची स्टाइल आसानी से इस FoilChicken को घर पे किस तरह बनाते हैं देख लेते हैं। Chicken Foil बनाने के लिए यहाँ पर मैंने साढ़े सात सौ ग्राम चिकन ली हूँ। इसे अच्छी तरह से धो ली हूँ। अब इसमें कुछ मसाले लगा देते हैं। तो सबसे पहले हम डाल देते हैं नमक टेस्ट के हिसाब से, छोटा आधा चम्मच हल्दी पाउडर है यहाँ पर, दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अब चटपटा सा फ्लेवर देने के लिए आधा चम्मच मैंने चाट मसाला पाउडर ली हूँ, आधा चम्मच है काली मिर्च का पाउडर, एक चम्मच फुल भर के कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। अब डालेंगे इसमें हम तंदूरी चिकन मसाला। तो आपके पास ना हो तो आप चिकन मसाला जो मिलता है ना तो वो भी डाल सकते हो। दो चम्मच डाल रही हूँ मैं तंदूरी चिकन मसाला। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से हाथों की मदद से मिला देते हैं ताकि चिकन में मसाले अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। इसमें मैं नींबू और तेल डालना भूल गई थी तो डाल देती हूँ अभी। तो आधा नींबू का रस डाल रही हूँ मैं और दो चम्मच तेल ली हूँ। अब सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। थोड़ा सा तेल डाल देने से मसाला चिकन पर अच्छी तरह से चिपक जाता है। ये देखिए मसाला मैंने अच्छे से लगा दी हूँ। अब इसे ढककर हम आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। यहाँ पर चिकन को मसाला लगाए हुए आधे घंटे से थोड़ा ज़्यादा हो गया है। अब चिकन को हम फ्राई कर लेते हैं। तो देखिए गैस पे मैंने एक फ्राई पैन रखी हूँ, उसमें दो से तीन चम्मच हम तेल डाल देते हैं। यहाँ पर तेल गर्म हो गया है, चिकन को हम डाल देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पर चिकन पर दोनों तरफ से अच्छे से गोल्डन स्पॉट आ जाए वहाँ तक हम पकाएंगे इसे। तो यहाँ पर देखिए आधे पीस डाल दी हूँ मैंने। गैस की फ्लेम मीडियम कर देंगे हम और मीडियम फ्लेम पर इसे ढककर पकाएंगे। तो दस से बारह मिनट के लिए दोनों तरफ से उलट पलट कर हमें इसे फ्राई करना है। यहाँ पर पाँच से छः मिनट हो गए, मैंने गैस की फ्लेम थोड़ी धीमी कर दी थी और धीमी आंच पर इसे एक तरफ से पकाई हूँ ताकि नीचे से जले नहीं। तो चेक कर लेते हैं हम। ये देखिए चिकन पर थोड़े थोड़े गोल्डन स्पॉट आ रहे हैं। तो इस तरह से हम दोनों तरफ से इसे फ्राई कर लेते हैं।
इसी तरह से हम ढककर फिर से धीमी आंच पर दूसरी तरफ से भी गोल्डन स्पॉट आ जाए ना, तब तक पकाएंगे, क्योंकि आगे भी हम इसे ग्रेवी में पकाने वाले हैं। तो फिर से मैं ढक देती हूँ पाँच मिनट के लिए। तो टोटल मैंने दस से बारह मिनट के लिए चिकन को यहाँ पर फ्राई कर ली हूँ। और देखिए अच्छी तरह से दोनों तरफ से गोल्डन स्पॉट आ गए चिकन के ऊपर और आधे से ज़्यादा चिकन इस तरह से हमारा गल भी जाता है। तो निकाल लेते हैं हम इस चिकन को। सभी चिकन को देखिए अच्छे से गोल्डन स्पॉट आने तक मैंने फ्राई कर ली हूँ। और इसका जो तेल बचा है ना, तो आगे हम इसकी ग्रेवी बनाएंगे यानी सॉस बनाएंगे ना, तो उसमें इस्तेमाल कर लेंगे। तो अभी इसे साइड में रख देते हैं और FoilChicken की जो ग्रेवी होती है यानी सॉस होता है तो वो बना लेते हैं। गैस पे मैंने एक पैन रख दी, उसमें तीन से चार चम्मच तेल डालेंगे हम। तेल गरम हो गया है। यहाँ पर मैंने देखिए एक छोटे साइज़ की प्याज को एकदम बारीक काटी हूँ, तो इसे हल्का सा सुनहरी होने तक फ्राई कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्याज फ्राई हो रही है, वहाँ तक देखिए मैंने इतने काजू लेकर थोड़ा सा पानी डालकर मिक्सर में पीसकर पेस्ट बना ली हूँ। तो इससे एकदम ग्रेवी हमारी रिच बनकर तैयार होती है। और तीन टमाटर भी हमें मिक्सर में पीसकर तैयार रखना है, तो मैंने पेस्ट बनाकर रख ली हूँ पहले से ही। आप प्याज फ्राई करें उस टाइम पर पेस्ट बनाकर रख सकते हो। प्याज हल्की सी फ्राई हो गई है, इस टाइम पर डालेंगे हम लहसुन और अदरक बारीक कटे हुए। तो दो चम्मच भर के मैंने अदरक और लहसुन को बारीक काट कर ली हूँ। इस तरह से काट कर लेते हैं ना तो फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। इसे भी प्याज के साथ हम फ्राई कर लेते हैं। प्याज, अदरक, लहसुन देखिए अच्छी तरह से सुनहरी हो गए हैं, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। और इस टाइम पर डालेंगे हम एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। तो मिर्च जले नहीं, इसके लिए गैस की फ्लेम धीमी कर देंगे। इस तरह से तेल में डालते हैं ना हम तो बहुत अच्छा ये ग्रेवी का कलर आ जाता है। ये देखिए मिर्च को जलाना भी नहीं है, गैस की फ्लेम धीमी करके इस तरह से मिक्स कर लेना है। अब फटाफट से हम जो हमने काजू की पेस्ट बना कर रखी है ये डाल देते हैं। उसी के साथ हम कुछ सूखे मसाले भी डाल देते हैं। तो आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर ली हूँ। गैस की फ्लेम एकदम धीमी रखना है, मसाले जले नहीं इसके लिए। आधा चम्मच है यहाँ पर चिकन मसाला। चिकन मसाला ना हो तो घर का कोई भी नॉर्मल मसाला आप डाल सकते हो। आधा चम्मच यहाँ पर चाट मसाला लिया है, इसके सॉस में भी अच्छा सा फ्लेवर आना चाहिए इसके लिए। और थोड़ा सा ही हम नमक डालेंगे क्योंकि आगे कुछ सॉस डालने वाले उसमें भी नमक होता है और चाट मसाले में भी नमक होता है, तो नमक देखकर डालना है। एक से दो मिनट के लिए ये ग्रेवी को हम भून लेते हैं।
तो देखिए ये मसाले की भुनाई हो गई है। अब डालेंगे हम इसमें टमाटर का पेस्ट। तो यहाँ पर तीन मीडियम साइज़ के टमाटर पीस कर मैंने पेस्ट बना कर रखी हूँ, वो डाल देते हैं। अब एक से दो मिनट के लिए इसे ढककर हम पकाएंगे ताकि टमाटर भी इसमें अच्छी तरह से पक जाए। यहाँ पर चार से पाँच मिनट हो गए हैं। ये देखिए तेल भी ऊपर आ चुका है और हमने टमाटर का पेस्ट डाला था ना, वो भी अच्छी तरह से उसकी भुनाई हो गई है। इस टाइम पर हम डालेंगे जो बचा हुआ तेल था ना, जिसमें हमने चिकन फ्राई किया था, तो वो डाल देते। और चिकन को हमने मैरिनेशन किया था, उसका मसाला थोड़ा सा बचा हुआ था, तो आधा कप मैंने इसमें पानी डाल दी हूँ। तो आप ग्रेवी के हिसाब से थोड़ा पानी डाल सकते हो। तो ये मसाले वाला ही पानी मैं डाल देती हूँ। और साथ ही में डालेंगे हम यहाँ पर फ्रेश दही। तो ये बहुत ज़्यादा खट्टा वाला दही नहीं है, इसकी जगह पर आप ताज़ी मलाई हो आपके पास दूध की तो वो भी डाल सकते हो, या फिर क्रीम हो तो वो भी डाल सकते हो। तो मैं यहाँ पर दो से तीन चम्मच दही डाल देती हूँ। तो दही को अच्छे से फेंट कर डालना है। तीन चम्मच दही डाल दी हूँ मैंने। अब देखिए हम शादियों में, दावतों में बनने वाला FoilChicken बना रहे हैं ना, तो उसमें कुछ चीज़ें और शामिल की जाती है, जैसे कि टमाटर केचप। तो यहाँ पर तीन से चार चम्मच मैंने टमाटर केचप ले ली हूँ। इससे फ्लेवर हमारे FoilChicken में बहुत ही ज़बरदस्त आएगा। और रेड चिली सॉस भी ले ली हूँ मैंने, देखिए जो चाइनीज़ में डालते हैं वो, तो दो चम्मच ये भी ली हूँ। तो ये भी डाला जाता है इसमें। आपके पास ये नहीं है तो शेजवान चटनी हो तो वो भी डाल सकते हो आप। और थोड़ा सा इसमें फूड कलर भी डाला जाता है, क्योंकि इसका जो कलर होता है ना वो एकदम लाल कलर का होता है, तो बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालना चाहते तो स्किप कर सकते हो। यहाँ पर हम शादियों वाला बना रहे हैं तो दो पिंची मैंने ऑरेंज रेड फूड कलर ली हूँ। मिक्स कर देते हैं सभी चीज़ों को। ग्रेवी देखिए आप अपने हिसाब से इसमें कर सकते हो, क्योंकि जो फ्राई किया हुआ चिकन अभी हम डालने वाले हैं ना, तो उसे भी थोड़ा सा हमें इसके साथ पकाना है, तो इसके हिसाब से आप डालें, क्योंकि थोड़ी सी लुतपुती सी ग्रेवी होती है FoilChicken के ऊपर। तो यहाँ पर मैं थोड़ा पानी डाल देती हूँ ताकि चिकन के ऊपर भी अच्छी सी कोटिंग हो जाए। थोड़ा सा चिकन भी हमारा गलना बाकी है। तो देखिए यहाँ पर आधा ग्लास से भी कम पानी डाली हूँ मैंने, आप अपने हिसाब से पानी को एडजस्ट कर लेना। साथ ही में फ्राई किया हुआ चिकन भी डाल देते हैं ताकि चिकन के ऊपर ये जो सॉस बनाया उसकी कोटिंग अच्छी सी हो जाए। और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं ताकि आपस में दोनों का फ्लेवर अच्छा सा आ जाए।
मज़ेदार ये चिकन फॉयल आप एक बार बना कर देखिए, इंशाल्लाह आपके घर में सभी लोग यही बनाने का कहेंगे। कोई दावत का प्रोग्राम रखा हो, पार्टी का प्रोग्राम हो, शादियों में तो अक्सर ये इस तरह से चिकन फॉयल बनता ही है और कई बार आपने खाया भी होगा। तो एक बार घर पर बनाकर देखिए, घर की चीज़ों से बनकर तैयार हो जाता है, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो देखिए अच्छी तरह से मैंने मिक्स कर दी चिकन को। अब इसे मैं ढक देती हूँ और मीडियम फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए पकने देते हैं हम। यहाँ पर पाँच से सात मिनट हो गए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह देखिए तेल भी ऊपर आ गया है, कितना ज़बरदस्त दिख रहा है और इसका टेस्ट तो इतना ज़बरदस्त लगता है, आप बनाओगे तभी आपको पता चलेगा। तो अभी यहाँ पर तो ये बन चुका है, आप चाहे तो इसे ऐसे भी खा सकते हो, लेकिन हम यहाँ पर FoilChicken बना रहे हैं ना, इसीलिए इसे हम फॉइल में डालकर थोड़ा सा सेकेंगे ताकि स्टीम बन जाती है ना गैस पर रखने के बाद, तो और ज़्यादा टेस्ट आता है। ऐसे तो आप चाहे तो ऐसे ही खाओगे तो माशाल्लाह काफ़ी ज़बरदस्त बनके तैयार हुआ है। तो चलिए अभी हम FoilChicken बना रहे हैं तो फॉइल ले लेते हैं। तो यहाँ पर सिल्वर फॉइल इस तरह से पैकेट में मॉल वगैरह में या ऑनलाइन भी आराम से मिल जाता है। तो इस तरह से देखिए ग्रेवी के साथ चिकन ले लेते हैं और जो सिल्वर फॉइल हमने काट के रखा है तो उसमें तीन चार पीस डाल देंगे। तो ऐसे ही करके थोड़े थोड़े इसके पैकेट बनाए जाते हैं। तो आपको जितने पीस डालना है उसमें आप डाल सकते हो। और लुतपुती सी इस पर ग्रेवी देख सकते हो आप, माशाल्लाह काफ़ी ज़बरदस्त बनी है, बहुत ही टेस्टी लगती है। इसे ऐसे ही रूखा रूखा उठाकर खाया जाता है तो बहुत ही ज़बरदस्त लगता है। अब यहाँ पर देखिए बारीक कटी हुई हरी मिर्च ले ली हूँ, हरा धनिया है और थोड़े से काजू लिए, तो बिल्कुल ऑप्शनल है, आप डालना चाहते तो डालें वरना स्किप भी कर सकते हो। तो थोड़ी थोड़ी हरी मिर्च, हरा धनिया और काजू डाल देते हैं। अब सिल्वर फॉइल को अच्छे से पैक कर देते हैं। जब इसे थोड़ा सा हम सेकेंगे तो अंदर से गर्मा गर्म ये बहुत ही अच्छा लगता है। तो देखिए अच्छी तरह से इसे सील कर देना है। देखिए अभी आपको दिखाने के लिए तीन पैकेट बना लिए मैंने और काफ़ी सारा चिकन बचा हुआ है, इसे मैं बाद में सिल्वर फॉइल में डालकर बनाऊंगी इसके पैकेट। तो चलिए अभी इसे हम गैस पर थोड़ा सा सेक लेते हैं। गैस पे देखिए मैंने इस तरह की एक जाली रख दी हूँ और तेज़ आंच रखी हूँ। अब एक एक पैकेट को रखेंगे हम और दो से तीन मिनट के लिए इसे अच्छे से सेक लेना है। इस तरह से दो से तीन मिनट तक इसे अच्छी तरह से सेकते हैं ना हम, तो स्मोकी फ्लेवर आता है इसमें। डायरेक्ट आंच लगती है गैस की। तो तो यहाँ पर दो मिनट तक मैंने अच्छे से इसमें स्मोकी फ्लेवर दे दी हूँ। अब इसे निकाल लेती हूँ। गर्मा गर्म ये खाने में बहुत ही मज़े का लगता है अल्हम्दुलिल्लाह। अगली बार आपने किसी स्पेशल मेहमान की दावत रखी हो तो इस तरह से एक एक पैकेट बनाकर उनके थाल में रखोगे तो इंशाअल्लाह मेहमान खुश हो जाएंगे और आपके खाने की तारीफ़ किए बिना नहीं रहेंगे। आज के FoilChicken की रेसिपी पसंद आई हो तो Video को Like करें, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Channel को subscribe नहीं किया है तो जल्दी से subscribe कर दें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआओं में हमें भी याद रखें। फिर मिलते हैं इंशाअल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।